Assalamualaikum दोस्तों, आज आपको Gaus Pak aur pagal jinnat का वाक़िया सुनाएंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। ईरान के शहर इस्फहान में एक शख्स अपनी बीवी के साथ रहा करता था। उसकी बीवी इंतहाई खूबसूरत थी और उसके हुस्न के वहां हजारों दीवाने थे। शादी से पहले उस औरत के सब आशिक थे और उसके नसीब अच्छे थे। उसकी शादी एक निहायती नेक इंसान से हो गई जो कि इज्जतदार और गैरतमंद था। अब शौहर चाहता था कि उसकी बीवी को कोई गैर मर्द ना देखे, पर बीवी अक्सर बाहर निकलती और शौहर की बात ना मानती थी। उसका शौहर उसे समझाता कि नामहरम सिर्फ इंसान मर्द ही नहीं होते, बल्कि जिन्नात मर्द भी होते हैं। और देखिए बेगम, आपके ये जो बाल है ना, ये निहायती खूबसूरत है, इतने हसीन हैं और खास तौर पर तुम्हारी आंखें, और जिन्नात औरतों के आशिक बन जाते हैं बेगम। वो समझदार शौहर की बात ना समझ बीवी ना समझी। एक बार वो किसी वीरान जगह से गुजर रही थी जहां एक बहुत ही घना पेड़ था। शाम ढलने ही वाली थी और वो औरत उस पेड़ के नीचे से गुजर गई। फिर शौहर के आने से पहले खाना बनाने लगी। उसका शौहर जब काम से वापस आया और बीवी से कहा कि खाना लगा दो, पर बीवी उसकी बात सुन ही नहीं रही थी। उसने फिर से आवाज दी, बेगम खाना लगा दो, फिर ईशा की नमाज के लिए मुझे मस्जिद भी जाना है। लेकिन बीवी थी जिसने एक बार फिर कोई जवाब नहीं दिया। वो उसके करीब गया, उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो थरथराने लगी और जमीन पर गिरकर झटका खाने लगी। उसको फर्श पर तड़पता हुआ देखकर शौहर के हाथ पैर फूल गए और उसको कुछ समझ नहीं आया कि वो किसके पास जाए जो उसकी बीवी का इलाज कर सके। करीब एक हकीम की दुकान थी। शौहर उनके पास चला गया और कहा कि जल्दी घर चलिए, हकीम साहब मेरी बीवी को ना जाने क्या हो गया है। हकीम साहब ना समझने वाली कैफियत में उसके साथ घर आए तो देखा बीवी यूं ही पड़ी हुई है। उसके मुंह से झाग निकल रही थी और उसके हाथ पैर मुड़े हुए थे। शौहर हैरान होते हुए कहने लगा, कहीं मेरी बीवी दुनिया से तो नहीं चली गई हकीम साहब? हकीम साहब ने कहा, नहीं नहीं, इसकी मौत नहीं हुई है, पर नफ्स बहुत धीमी चल रही है। दोनों ने उसको बिस्तर पर लिटा दिया। हकीम साहब ने कोई दवाई दी और कहा, ये दवा इनको खिला देना, ये ठीक हो जाएंगी। लेकिन वो कोई आम बीमारी नहीं थी, वो ऐसी बीमारी थी जिसकी वजह से वो औरत किसी वक्त भी किसी के सामने भी थरथराने लगती थी और दर्द से तड़पते हुए जमीन पर गिर जाती। और कभी ऐसा होता कि वो किसी बाजार से जा रही होती तो अचानक बिना किसी वजह के चलते चलते जमीन पर गिरकर तड़पने लगती और मुंह से उसके झाग निकलते। हैरत की बात यह होती कि वो थोड़ी देर के बाद बिल्कुल सही हो जाती और अनजान बनकर कहती कि मुझे क्या हुआ था, यानी उसे बेहोशी में पता भी नहीं चलता था कि उसके साथ क्या सानिहा बीत रहा है। शरीफ शौहर को अपनी बीवी की सख्त फिक्र थी। घर में उसकी जो हालत होती थी वो तो होती ही थी उस वक्त, और शौहर उसके पास होता, और कभी वो अकेली भी होती है। लेकिन जब वो सरेआम लोगों के सामने गिरती, कभी-कभी उसकी हालत ऐसी हो जाती कि लोग देखकर उस औरत का मजाक बनाते। कोई उस पर तंज मारता, देखो अपनी बीवी को संभाल कर रखो, बुरी बला का साया हो गया है इस पर, इसको किसी फकीर के पास ले जाकर ताबीज वगैरह पहना दो ताकि ये सही हो जाए।
शौहर ने उसका हर तरह का इलाज करवा लिया, टोटके कर लिए, हकीम की दवाइयां खिलाई और उसकी तबीयत थी कि समझने का नाम ही नहीं आ रही थी, ना ही समझने का नाम ले रही थी। अब वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया था। एक दिन वो किसी दरवेश के पास गया। उसके किसी पड़ोसी ने उसे कहा था कि दूर एक पहाड़ के पास दरख्त मौजूद है, दरख्त के नीचे दरवेश बैठते हैं, उनके पास चले जाओ। वो दरवेश के पास पहुंचा। वीराने में दरवेश मौजूद थे। उन्होंने जब उस आदमी को देखा तो कहा, बताओ किस वजह से आए हो? उसने कहा, आप जानते नहीं हैं हुजूर, मेरी बीवी बहुत सख्त मुश्किल में है, उसकी तबीयत खराब हो जाती है, कई सालों से उसके साथ ये मसला है, लेकिन वो ऐसे बीमार पड़ी है कि मैं सख्त शर्मिंदा हो जाता हूँ। आप ही कुछ कर दीजिए। दरवेश ने कहा, मैं उसको ताबीज देता हूँ, ये ताबीज उसको पहना दो, उसकी हिफाजत होगी, लेकिन याद रखना तुम्हारी बीवी इतनी आसानी से ठीक होने वाली नहीं है। तुम्हें उसको घर से बाहर नहीं निकलने देना, ख्याल रखना इस बात का, तुम्हें अपनी बीवी की फिक्र होनी चाहिए इस बात पर कि वो घर से अकेली क्यों निकलती है, तुमने उसको घर से अकेले नहीं निकलने देना है। शौहर ने कहा, आप मुझे बात तो बताइए। दरवेश ने कहा, नहीं, मैं तुम्हें नहीं बता सकता हूँ, मुझे ये बात बताने का हुक्म नहीं है, बस अपनी बीवी का ख्याल रखो। उसके बाद वो नेक शौहर अपने घर आ गया और ताबीज अपनी बीवी के गले में डाल दिया। उसने बीवी से कहा कि याद रखना, तुम्हें घर से बाहर नहीं जाना है, तुम्हें कोई भी काम हो मुझे बताओ, मैं आकर तुम्हारा काम कर दूंगा। वो कभी भी चीख पड़ती थी और चिल्लाते हुए कहती है, घर से निकल जाओ, तुम मेरे पास नहीं आ सकते, तुम मेरे कुछ नहीं लगते हो। वो उसका शौहर था, अपने शौहर को पहचानने से भी इनकार कर रही थी। उसकी ऐसी अजीबोगरीब तबीयत को देखकर शौहर तो बेजार हो गया था, लेकिन क्योंकि वो फर्मा बरदार था तो इसलिए अपनी बीवी का बराबर ख्याल रखता रहा। एक दिन वो थक हार कर दरवेश के पास गया और वहां बैठकर रोने लगा। दरवेश ने कहा, मेरे बच्चे, तुम्हें बात को समझाना पड़ेगा, बराबर वो कोई ऐसा काम करती है जिसकी वजह से उसकी पकड़ हो रही है, इसलिए बेहतर है कि तुम बगदाद शरीफ चले जाओ। शौहर ने पूछा कि बगदाद शरीफ क्यों चला जाऊं? वहां पर कोई बहुत बड़े दरवेश या फकीर मौजूद है क्या? शौहर कहने लगा, मैं तो आपके पास आता हूँ, आपके पास इलाज करवा रहा हूँ, आप कहते हैं कि मेरी बीवी कुछ ऐसा काम करती है जिसकी वजह से ताबीज का असर नहीं हो रहा है। तो दरवेश ने कहा, हाँ ये बात तो सही है, कई सालों से तुम्हारी बीवी का इलाज हो रहा है, हकीम के पास भी चले गए, दवाइयां भी खिला दी, ये टोटके टोने भी कर लिए, यहाँ तक कि मैंने पुरानी सूरतें और आयतें भी उस पर दम करके फूंकी। उसकी हालत हूबहू वैसी ही है, यानी वो जैसी पहले दिन थी वैसी ही अभी भी है। फकीर ने कहा, तुम एक काम करो कि बगदाद में चले जाओ। उसने कहा, बगदाद में कौन रहता है, बगदाद में क्यों चले जाऊं?
दरवेश ने कहा, बगदाद में पीराने पीर रोशन जमीर खुतबे जिलानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह हैं। तुम उनके पास चले जाओ और मुझे उम्मीद है कि वो जरूर तुम्हारी बीवी का इलाज कर देंगे और कभी भी ये बीमारी पलट कर नहीं आएगी। वो शख्स कहने लगा, ये कौन हजरात हैं? दरवेश ने कहा, मैं तो दरवेश हूं ना, वो दरवेशों के दरवेश हैं, वलियों के सरदार हैं, गौसुल वरा हैं, बगदाद के बादशाह हैं और उनको अल्लाह ताला ने वो इल्म अता फरमाया है, वो करामत दी है, वो चीज अता की है जो जरूर तुम्हारी बीवी को शिफायाब कर देगी। यकीन के साथ उनसे इलाज करवाना, बेशक शिफा देने वाला तो अल्लाह ताला है, लेकिन होती है ना कुछ बड़ी हस्तियां, कुछ बड़े अल्लाह के वली जिनके हाथों में हर मर्ज का इलाज होता है। उनकी दुआओं में इतना असर है कि जिसके लिए भी दुआ मांगते हैं वो अल्लाह जरूर कबूल करता है। उसे दरवेश अल्लाह वाले ने इतने यकीन और भरोसे से ये बात कही कि वो शौहर कहने लगा, हाँ, आपकी बात पर मैं अपनी बीवी को लेकर हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास जाऊंगा। मैंने तो हर दरवाजा खटखटा लिया है, तो फिर इस दरवाजे को भी खुलवा कर ही रहूंगा। लेकिन क्या वो मेरी बात को सुनेंगे? वो सबकी मदद करते हैं। अल्लाह ताला ने उनका दिल बहुत बड़ा बनाया है, वो सबके काम आते हैं। जाओ, तुम कभी मायूस नहीं होगे। अब उसने अपनी बीवी को तैयार किया। वो किसी भी तरह उसके साथ जाने को राजी नहीं थी। उसने फिर भी उसे मनाया। उसकी बीवी कहने लगी, मैं बिल्कुल ठीक हूं, हाँ, मैं घर से बाहर कदम भी नहीं निकालूंगी। आपकी बात मानूंगी, लेकिन वहां नहीं जाऊंगी। वो अपनी जुबान से ये बयान करने ही वाला था कि उसे अचानक दरवेश की बात याद आ गई। दरवेश ने उससे कह दिया था कि तुम तुम्हारी बीवी को हरगिज ये नहीं बताओगे कि तुम कहाँ ले जा रहे हो। उसे तुम्हारी बीवी हरगिज राजी नहीं होगी जाने के लिए, और तुमने उसको अगर किसी भी तरह मनाना है तो उसे ये मत बताना उसे कहाँ ले जा रहे हो। शौहर ने बीवी को समझाया, अब देखो ना हमारा तमाशा बन गया है, लोग हमारा जीना दुश्वार कर रहे हैं, तुम्हारा भी और मेरा भी। तुम इस चीज से परेशान हो, तुम सालों से इस तकलीफ को झेल रही हो और मुझे भी तुम्हारी वजह से दर्द हो रहा है। चलो हम वहां चलते हैं, मैंने उनकी बहुत तारीफ सुनी है, तुम्हारे लिए दुआ करेंगे ना तो तुम इंशाअल्लाह ठीक हो जाओगी। वो फिर से डर रही थी। उसने कहा, नहीं नहीं, मैं वहां नहीं जाऊंगी। दरवेश ने उस शौहर से एक बात कही थी कि तुम्हारी बीवी वहां जाने से इनकार करेगी तो तुम बस कह देना कि गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह के पास जाना है और बस तुम्हें चलना है तो वो चल पड़ेगी। जब शौहर ने जलाल में आकर गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह का नाम लिया तो फिर वो डर के मारे उसके साथ हो गई। कई दिनों का सफर तय करके वो शख्स गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद से मिला और हुजूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह से मिलने की इजाजत तलब की। तो कहने लगे, तुम किस मकसद के लिए आए हो? उसने कहा, मेरी बीवी बहुत बीमार है और मैं बस पीराने पीर को उसको दिखाना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा, चलो ठीक है, पहले तुम चले जाओ उनके पास, फिर वो इजाजत देंगे तो तुम अपनी बीवी को लेकर आ जाना।
अब वो शौहर रोता हुआ बहुत अजियतना हालात में हुजूर सैयदना ghous e azam दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हो गया। जाकर उसने अर्ज किया, हजरत मैं बहुत दूर से आया हूँ, मैंने आपका बहुत नाम सुना है, बहुत ज्यादा आपकी तारीफें सुनी हैं। हमारे शहर में बहुत से दरवेश हैं, लेकिन हकीकत मैंने आपकी अच्छी है। उन लोगों के अंदर भी बाहर भी लोगों की भीड़ लगी हुई है। मुझे पता है कि आप लोगों की बिगड़ी बना देते हैं, मेरी बात को भी बना दें। आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, बताओ कहाँ से आए हो? मैं इस्फहान का रहने वाला हूँ। हजरत मेरी एक बीवी है जिसको अक्सर ऐसा दौरा पड़ता है कि उसे किसी बात का होश नहीं रहता। दस साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है, मैं थक गया हूँ। किसी हकीम ने बताया था कि इसको मिर्गी का दौरा पड़ता है। अब मुझे बताइए कि मिर्गी का दौरा होता क्या है? मुझे तो ये बात समझ में नहीं आती। हकीम के इलाज के बाद लोगों के कहने पर मैंने उसको किसी दरवेश को भी दिखा दिया, उन्होंने तावीज़ भी दिया, लेकिन उस पर किसी तावीज़ का असर भी नहीं होता। हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी खुतबे रब्बानी ghous e azam रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, क्या तुम्हें किसी दरवेश फकीर ने ये बात बताई? तुम्हारी बीवी के साथ मामला क्या है? तो वो कहने लगा, मुझे किसी ने ये बात नहीं बताई। हाँ, बस इतना पता है कि इसको मिर्गी का दौरा पड़ता है और जो भी इसकी हालत हो जाती है हम सबके सामने है। लेकिन जो कुछ इसके साथ होता है हजरत, उसको देखकर मेरी आंखों से खून के आंसू बहते हैं। मैं बर्दाश्त नहीं कर पाता और ये तो भुगत रही है और मैं भी इसके साथ साथ इस गम को भुगत रहा हूँ। बस एक दरवेश थे जिन्होंने कई सालों के बाद मुझसे कहा कि जाओ हुजूर शेख गौसुल आजम दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह के पास जाओ। मैं बड़े यकीन के साथ आपके पास आया हूँ क्योंकि उन्होंने आपकी बहुत तारीफ की। क्या आपकी दुआ से हर काम बन जाता है? अब आप ही मुझे बताइए मैं क्या करूं, मेरी बीवी के साथ क्या हुआ है? हजरत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुमको ये तो मालूम है कि तुम्हारी बीवी को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं। मिर्गी या किसी चीज जिसकी वजह से इंसान ना तो ये समझ सकता है कि वो क्या कर रहा है और ना ही वो इस बात को समझ सकता है, क्योंकि उसे तो कुछ याद भी नहीं रहता इस बीमारी की वजह से। वो गंदी हवा है जो इंसानी दिमाग से निकलकर तमाम जिस्म में फैल जाती है, जिसकी वजह से इंसान जमीन पर गिर जाता है, उसके मुंह से झाग बहने लगते हैं। मिर्गी या बाज़ औकात जिन्नात की वजह से भी होता है। जिन्नात में से खबीस मखलूक इंसानी दिमाग पर कब्जा जमा लेती है। ऐसा या तो इंसानी शक्ल सूरत पसंद आने की वजह से होता है या फिर तकलीफ पहुंचाने की वजह से जिन्नात ये हरकतें करते हैं। उसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम्हारी बीवी के साथ जो मामला हो रहा है ना, वो कोई और नहीं, उसको करने वाला खबीस जिन्नात है। वो वादी शरणदीप का रहने वाला है। तुमने कभी शरणदीप की वादी का नाम सुना है?
तो कहने लगा, मैंने तो नहीं सुना। तो आपने कहा, वहां पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम हैं, वहां पर उनके कदम मुबारक का निशान है, एक बहुत बड़ी पहाड़ी है जहां पर अल्लाह ताला की और मखलूकों के अलावा जिन्नात भी रहते हैं। तुम्हारी बीवी को जो जिन तंग कर रहा है वो एक सरकश और नाफरमान जिन है जो कि उस पर हमला करता है, जिसकी वजह से उसको दौरे पड़ते हैं और इन दौरों का नाम मिर्गी है और उस लईन जिन्न का नाम खानस है जो तुम्हारी बीवी की खूबसूरती देखकर उस पर फिदा हो गया है। ये वाकया उस दिन पेश आया जिस दिन तुम्हारी बीवी उस पेड़ के नीचे से गुजरी है। तुम्हारी बीवी वहां से गुजरी, वो वहीं बैठा हुआ था और जैसे उसने तुम्हारी बीवी के हसीन बालों को देखा उसके अंदर दाखिल हो गया और उसको तरह तरह से तकलीफ पहुंचाने लगा। वो इतना बदबख्त है कि इतनी आसानी से नहीं जाएगा, चाहे कुछ भी अमलियात कर लिए जाएं। इसलिए अल्लाह ताला की जात पर बराबर यकीन रखो और जो बात मैं कहूं अब वही अमल तुमने अपनी बीवी के साथ करना है, डरना नहीं है। जब तुम अपने घर जाओ तो अपनी बीवी का खास ख्याल रखो और जब तुम्हारी बीवी पर मिर्गी आए तो उसके कान में कहना, ऐ खानस, तुम्हारे लिए शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह जो कि बगदाद में रहते हैं, उनका फरमान है कि आज के बाद फिर ना आना वरना हलाक हो जाएगा। उसी रात उसकी बीवी पर मिर्गी का दौरा पड़ा। उसकी बीवी अजीब तरह की आवाज निकालने लगी, बिल्कुल वही हालत जो उसकी होती थी। उसके हाथ पैर मुड़ रहे थे, उसके मुंह से झाग निकल रहे थे, वो चीख रही थी। शौहर ने उस वक्त हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के फरमान के मुताबिक उसके कान के पास जाकर उसे कहा, ऐ खानस, तेरे लिए शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो बगदाद में रहते हैं, वलियों के सरदार हैं, वलियों के सुल्तान हैं, उनका फरमान है आज के बाद फिर ना आना मेरी बीवी के पास वरना हलाक हो जाएगा। शौहर ने इतने यकीन के साथ ये बात कही थी कि एकदम से उसकी बीवी को झटका लगा और उसके अंदर से कोई काली सी चीज बाहर आई और कोई इंसान तो था नहीं, खतरनाक जिन ही था जिसकी शक्ल बहुत ज्यादा बिगड़ी हुई थी। वो कहने लगा, मुझे इतनी आसानी से निकाल नहीं सकता तू, मैं तुझसे बदला लूंगा। तेरी बीवी का मैं बरसों पुराना आशिक हूं और तू मुझे इससे अलग करना चाहता है। उसने कहा, तुझे उनका वास्ता जिनका मैंने तेरे सामने नाम लिया, तुझे मेरे रब का वास्ता, यहां से चला जा। तेरी वादी शरणदीप है, यहां नहीं है। तू जहां से आया वहां चला जा, तेरे लिए इंसान नहीं बल्कि वो जगह बनी है। अल्लाह ताला ने तुम जिन्नातों को जो मकसूद जगह दी है वहां जाकर रहो, इंसानों को तंग करना बंद कर दो। पर वो जिन्न बहुत जिद्दी और सरकश और बहुत ही नाफरमान था, उसकी बात नहीं मानी। फिर से कोशिश करने लगा कि उसकी बीवी के अंदर घुस जाए, लेकिन अल्लाह के नाम का ऐसा कहर उस पर बरसा कि वो बार बार कोशिश करने पर भी उस औरत के पास नहीं जा पा रहा था।
लेकिन उसका वहां से जाने का कोई इरादा भी नहीं था। वो औरत को और तकलीफ देना चाहता था, अजियत में मुब्तला करना चाहता था, जो कि उसने सालों से उसको तकलीफ में रखा था। शौहर अपनी बीवी को देखकर शदीद मुसीबत में था। वो गम से तड़प रही थी, शौहर की जान निकल रही थी। अचानक किसी ने आवाज लगाई, बोलो अबस्मी या गौस, अबस्मी या गौस या मोहिद या मोहिउद्दीन जीलानी, आपको अल्लाह का वास्ता हमारी मदद करें, बचा ले हमें, बचा लें ghous e azam. अभी ये कहने की देर थी कि वो जिन एकदम से चीखने लगा, उसको कोई मार रहा था। फिर उसके जिस्म में आग लग गई। वो चीखने लगा, नहीं मैं यहाँ से चला जाऊंगा, मैं चला जाऊंगा, अब तक परेशान कर रहा था, अब नहीं करूंगा, मैं यहाँ से चला जाऊंगा। ऐ आदमजाद कहो गौसुल आज़म से कि मुझे छोड़ दें। उसने कहा, नहीं अब वो तुझे नहीं छोड़ेंगे, पहले मैंने तुझे कहा था शराफत से चला जा, लेकिन तू नहीं माना, तूने बार बार मेरी बीवी को अजियत देनी चाहिए। अब यहाँ से तू नहीं जाएगा, तू मर कर ही जाएगा। और अचानक वो जिन्नात जल कर राख हो गया। वो जो उसका सालों से इलाज करवाते करवाते थक गया था, आज ये जुमला कहकर उसकी बीवी बिल्कुल तंदुरुस्त हो गई। उसने शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का शुक्रिया अदा किया और कहा, हुजूर मैंने आपके बारे में जो कुछ सुना था वो सही हुआ, आप सच में हमारी मदद करते हैं, आप मदद को आते हैं। अल्लाह ताला के करम से, अल्लाह ताला की अता से, अल्लाह ताला ने आपको वो ताकत दी है, जिन्नात भी आपसे डरते हैं। बेशक मैंने उसको डरते हुए देखा है, बेशक मैंने उसको जलते हुए देखा है। क्या वो लौट कर आएगा? आप फरमाने लगे, वो लौट कर नहीं आएगा, अब वो मर चुका है। यहाँ दूसरे जिन्नात जरूर तुम्हारी बीवी के पीछे आ सकते हैं, इसलिए उसको बोलना एहतियात से रहे और जब भी कोई ऐसा मसला पेश आए तो यही नाम लेना, अल मदद या ghous e azam पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह। सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये शान है ghous e azam की।